नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल गजेदर एजुकेशन पॉइंट बर दोस्तों जैसा कि आप समय बहुत दिनों से दोस्तों इंतिजार कर रहे हैं कि यूपी कममाइन टेक्निकल एक्जाम नोटिफिकेशन नुबर तेहीं 2016 का जो ए एक्जाम डेट आएगी ठीक है तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दोस्तों इसकी जो फोटू अबजेक्शन लिस्ट थी दोस्तों वो जारी कर दी गई थी पहले और इसका जो सिलेवस है वो भी जारी कर दिया गया था तो बरतमान में जो इस एक्जाम को लेकर अपडेट है दोस्तों बहुत सारे बच्चे हमसे लगतारी पूछते रहते हैं कि सरी एक्जाम कब होगा और कब वो इसके होनी की संभाव ना है या इसकी जो एक्जाम डेट है वो दोस्तों कब तक संभावित है तो दोस्तों मैं अपनी तो मैं विर्कुल किलियर नहीं कह सकता मैं भी इसको संभाई भी थी बता कर चलूँगा क्योंकि आप दोस्तों सभी जानते हैं कि UPSS-C का कोई विश्वास नहीं होता वो कब कौन सा रिजल्ट दे दे कब कौन सी डेट घोसित कर दे लेकिन जहां तक मुझे जो जानकारी दोस्तों प्राप्त होई है ठीक है मुझे जो जानकारी प्राप्त होई है दोस्तों मेरा फ़र्ज है आप तक वो जानकारी पहुचाना ठीक है चाहे है आप इस वीडियो को लाइक करना मत करना डिसलाइक करना उससे दोस्तों मुझे कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन जो जानकारी है दोस्तो, वह जानकारी ये है कि जो अक्टुवर है आपका, ठीक है? जो आपका अक्टुवर है दोस्तो जो सासन है, सासन ने exam जो youpiter pi successa है दोस्तो youpiter pi successa ने सासन को सासन का मतलब उता जो govarnment होती दोस्तो उससे जो intercoles होते हैं जहां पर परिक्सा के इंद्र बनाने होते हैं, जो सचीव होते हैं, उनसे दोस्तों अनुमती लेनी होती है, तो सासन ने दो एक्जाम के लिए दोस्तों लिख के दे दिया है, सासन को, यूपीटर पलेसी ने, मतलब सासन को भेज दिया है, कि यह एक तो कौन-कौन से वे दो एक्जाम है पहला एक्जाम है नोटिपिकेशन नमबर 23 2016 और दूसरा एक्जाम है ASO ठीक है Assistant Statical Officer का जो एक्जाम है यह दो एक्जाम दोस्तों दोनों मतलब दोनों एक्जाम दोस्तों एक ही साथ होंगे एक ही साथ का मतलब यह है दोस्तों के पहले एक हपते में ये वाला एक्जाम हो जाएगा दूसरे हपते में दोस्तों वो दूसरा वाला एक्जाम हो जाएगा क्योंकि दोस्तों आप सब जानते हैं इन दोनों जो फॉर्म भरे गए हैं िसमें सबसे कम बच्चे हैं ठीक है, तो इसलिए भीडवार भी जादर नहीं होगी और इनके जो exam center हैं दोस्तों, इनके जो exam center हो भी सायद लखनों में ही बनाया जाए, ठीक है, तो सासन्क मानुबती मांगई है दोस्तों, अक्टूबर में exam कराने को लेकर, ठीक है, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूप्र ट्रपल एसी अब कई दिन से अपडेट पर अपडेट दोस्तों या जो पुरानी वेकेंसी को लेकर काम कर रहा है। और आप सभी जानते हैं कि इसके जो परिक्सा नियंतरक है ठीक है विपिन मिश्रा वो भी चेंज हो गए है बैभब मिश्रा दोस्तों जो नए तेज दर्रार ओफिसर माने जाते हैं तो वो आप परिक्सा नियंतरक बना दिये गए हैं और जैसे कि दोस्तों सुप्रीम कोट का हुआ था आप सभी जानते हैं ठीक है तो उसी के संदर में यूपिटर पले से भी दोस्तों अब अपनी परिक्सा दोस्तों आयोजित कराने के मून में हैं तो कहने का मतलब मेरा बस यही है दोस्तों किया आप बिरकुल प्रपेर हो जाई है अभी तक जो आप सोच रहे थे कि अगले साल होगा या कब तक होगा तो एक्जाम के लिए दोस्तों सासन को लिख दिया है और जैसे ही दोस्तों वहाँ से मंजूरी मिल जाएगी मैं आपको तुरंत बता दूँगा कि किस डेट को एक्जाम रखा जा रहा है लेकिन अभी तक जो अपडेट है दोस्तों वह अ दोस्तों चाहिए यूपी बीेड के एक्जाम को लेकर हो या वियो के एक्जाम को लेकर हो दोस्तों जिसमें काफी लाखों में स्टूडेंट थे तो जब उनको मंजूरी मिल सकती है तो आपके तो बहुत छोटे एकजाम है ठीक है मातर 50,000 50000 के फूर्म बाले एकजाम है इ दोस्तों आपके लिए बार-बार ये सब चीजे क्यों कहा रहा हूं ठीक है इस वीडियो को पूरा देखने या ना देखने से मेरा कोई फादा नहीं होगा क्योंकि मेरा चैनल कोई मोनेटाइज नहीं है मुझे कोई पैसा नहीं मिलता या ठीक है आप अगर कभी ये सोचते हो कि बार-बार परिशान करने आ जाता या ये चीज तो हमें ये चीज तो हमें ये चीज तो हमें ये चीज